नमस्कार, इन डेप्थ एनालिसिस में आप सभी का स्वागत है। आज जिस टॉपिक को हम डिटेल में समझेंगे वो सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया था 10 दिन पहले creamy layer के बारे में और सब classification of schedule caste and schedule tribe, उसको पूरा डिटेल में समझेंगे। पूरा जजमेंट मैंने देखा, 250 पेजों का जजमेंट है, उसमें से जो काम की बातें थी वो सारी यहाँ पर ली हैं। जजमेंट बहुत व्यापक है, बहुत बड़ा है। उसमें किस तरीके से भारत में कास्ट डेवलप होती है, कैसे वर्ण सिस्टम में तब्दील होती है, कैसे वर्ण सिस्टम ख़राब होता है, कैसे आज ये सिचुएशन आई, इन सारी चीज़ों को लिया गया है। गीता के श्लोक लिए गए हैं, पूरा अच्छे से समझाया गया है क्या वो चाहते हैं, क्या सुप्रीम कोर्ट कहना चाह रही है, क्या जो सरकारें हैं उनको सुनना चाहिए, समझना चाहिए। और जो बड़ा संदेश है वो खुद Schedule caste और शेड्यूल ट्राइब के लोगों को है कि आप देखें, क्योंकि इसमें कोई कोटे में फेरबदल की बात नहीं है, कोई जनरल कैटेगरी को कोई फ़ायदा नहीं होना है, ना ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को फ़ायदा होना है, ना बैकवर्ड क्लास को फ़ायदा होना है। सिर्फ और सिर्फ जो दायरा है पूरी बात का वो Schedule caste और शेड्यूल ट्राइब के लिए है और उन्हीं के बारे में ही बात की गई है उस जजमेंट में। तो उन सारी चीज़ों को हम देखेंगे और क्या हो सकता है, क्या जो सुप्रीम कोर्ट कह रही है वो बाउंड करना पड़ेगा, उसके ऊपर यूनियन गवर्नमेंट को एक्ट लाना पड़ेगा या उसको इग्नोर कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों को हम देखेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दे दिया, सब क्लासीफाई कर सकते हैं। दो तीन पुराने केस थे, उनकी सुनवाई कर रहे थे, उसके ऊपर उन्होंने ये फैसला दे दिया, अपनी टिप्पणी दे दी। तो उन्होंने कहा creamy layer मस्ट बी यहाँ पर होनी चाहिए, creamy layer क्लासिफिकेशन होनी चाहिए, सब क्लासिफिकेशन होनी चाहिए, यही सारी बातें उन्होंने की हैं। और वहीं पर सरकार का कहना है कि हम कमिटेड हैं पूरी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ, और यहाँ पर कोई भी ऐसा प्रावधान नहीं है कि sc st में creamy layer हो। तो देखिए, इन सारी चीज़ों को हम देखेंगे, प्रावधान तो बहुत सारे नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन उन सारी चीज़ों को किया गया है, बेटरमेंट के लिए किया गया है। तो अगर इससे बेटरमेंट होता है तो उनको करना चाहिए, नहीं होता है तो नहीं करना चाहिए। तो ये कोई एक्सक्यूज़ वैसे है नहीं। इन सारी चीज़ों को देखेंगे क्या उसमें प्रोविज़न है क्या नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट ने तो बहुत कुछ कहा है, उसको भी अभी देखेंगे। तो बार बार वही बात हो रही है कि जो बी आर अंबेडकर का कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हम पूरी तरीके से मानते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं, जिन आर्टिकल्स के बारे में पहले जिक्र करेंगे क्योंकि वो सारी चीज़ें जो जुड़ी हुई हैं। तो आर्टिकल 341 है जिसका सुप्रीम कोर्ट ने बार बार जिक्र किया है, उसको देखेंगे। 341 कहता क्या है? 341 बेसिकली कहता है कि जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है, उसके पास अधिकार है एक लिस्ट जारी करने का कि कौन-कौन लोग Schedule caste में आएंगे, और वो चाहे तो जो गवर्नर है उसकी मदद ले सकता है, उसके बाद उस लिस्ट को जारी कर सकता है। तो पहली बात यहाँ पर कि जो भी Schedule caste होगी किसी भी स्टेट की, उसकी जो लिस्ट जारी होगी वो प्रेसिडेंट की तरफ से होगी। और यहाँ पर बड़ी मज़ेदार बात है, बीच में हम देखेंगे लिखा क्या है, किसको किसको करना है, कि कोई कास्ट को स्पेसिफाई कर सकता है, रेस को कर सकता है, ट्राइब को कर सकता है, और पार्ट ऑफ उसके किसी पार्ट को भी नॉमिनेट कर सकता है। यानी कि कोई बहुत बड़ी कास्ट है, उस सारी कास्ट को ना करके उसके एक पार्ट को भी कह सकता है कि ये Schedule caste है और ये नहीं है। ये पहले लिखा हुआ पार्ट ऑफ और groups within the caste, एक कास्ट में उसके एक हिस्से को या उसके अंदर तीन चार कास्ट हैं तो उसमें से दो कास्ट को कर सकता है। तो group of caste, race, tribe. तो बहुत बड़ी व्यापक यहाँ पर ये डेफिनेशन है। और उनको क्या किसके लिए किया जा सकता है? कॉन्स्टिट्यूशन में उनको माना जाएगा schedule caste in relation to that state और union territory as the case में भी। तो यहाँ पर पहले ही 341 में लिखा हुआ है किस किस को किया जाएगा और कैसे कैसे किया जा सकता है। तो सब पार्ट तो यहीं पर बन रहे हैं, किसी भी कास्ट के अंदर सब पार्ट बनाकर उसको नोटिफाई किया जा सकता है। और दूसरा जो है 341(2 वो ये है कि पार्लियामेंट के पास अधिकार है कि बाय कानून वो किसी को इंक्लूड कर सकता है, किसी को एक्सक्लूड कर सकता है यहाँ से लिस्ट में, यानी किसी को लिस्ट में ले भी सकता है, किसी को निकाल भी सकता है। सेम चीज़ जो है 342 ये शेड्यूल ट्राइब पर लागू होती है, सेम उसी तरीके की वर्डिंग है। यहाँ पर बस कास्ट वगैरह की बात नहीं है, केवल ट्राइब की बात है। ट्राइब्स और ट्राइबल कम्युनिटीज़ और पार्ट्स और ग्रुप्स विद इन दी ट्राइब और ट्राइबल कम्युनिटी, तो केवल ट्राइब्स की बात है। तो ये दो जो प्रावधान है इस पर बहुत बड़ा मुद्दा उठ रहा है कि इस लिस्ट के साथ छेड़छाड़ करनी पड़ेगी अगर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को मानना पड़ेगा, और सुप्रीम कोर्ट जो बाद में कहेगा उसको देखेंगे कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। उसके बाद आते हैं उन आर्टिकल्स के ऊपर जिनके कारण ये सारा reservation एक्चुअली ओपनली कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा हुआ था किस तरीके से reservation दी जाए एग्जैक्टली, वो सारी बात की इंटरप्रिटेशन है, बाद में वो आर्टिकल ऐड किए गए हैं। तो जो तीन माने जाते हैं मेन आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के, वो 14, 15 और 16, जिनको इक्वालिटी के अंदर लिया जाता है कि ये जो इक्वालिटी है उसको लाने का प्रयत्न करते हैं ये तीन आर्टिकल। तो आर्टिकल जो 14 है वो क्या कहता है, इसमें दो चीज़ें हैं, इक्वालिटी बिफोर लॉ यानी कोई कानून के सामने इक्वालिटी, दूसरी equal protection of the law. दो चीज़ें हैं इसके अंदर। इक्वल प्रोटेक्शन का मतलब कि जैसे पुराने भारतीय अगर देखें अपने इतिहास को, जो तब ग्रंथ लिखे जाते थे, जैसे जो संहिताएं लिखी जाती थी जिनके ऊपर हमारे जो दंड की संहिता थी वो सारी चलती थी, उनमें इस तरीके के प्रोविज़न थे कि जहाँ पर अगर कोई अपर कास्ट का है तो उसको सेम जुर्म के लिए थोड़ी सज़ा कम मिलती थी, और अगर कोई लोअर कास्ट का है तो उसे, यानी कि निचले वर्ण का है तो उसे सज़ा ज़्यादा मिलती थी। और एक बार महाभारत में वो सारी बात चल रही थी, महाभारत में टीवी सीरियल की बात कर रहा हूँ, उसमें पूरा वो ऐसा ही एक केस डिस्कस किया जाता है। तो वहाँ युधिष्ठिर से पूछा जाता है कि भाई तुम बताओ तुम क्या मानते हो, तो युधिष्ठिर ने कहा गलत है, ब्राह्मण ज़्यादा ज्ञाता है और अगर वो कोई जुर्म कर रहा है तो उसकी सज़ा ज़्यादा होनी चाहिए, वो पढ़ा लिखा आदमी है। और जो निचले वर्ण का व्यक्ति वो कम पढ़ा लिखा है, अगर वो वही काम कर रहा है, उससे वही वो गलत काम हो गया तो उसको सज़ा कम होनी चाहिए, क्योंकि वो उस बात से अनजान था।
तो जो हमारे एंशिएंट टेक्स्ट लिखते थे वो इसका उल्टा लिखते थे। यहाँ पर एक दिखाया गया है कि एक एक आवाज़ ऐसी भी थी जो इन चीज़ों को बदलना भी चाहता था। इन्हीं चीज़ों के ऊपर है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, कि सब कानून के सामने बराबर हैं, लेकिन ये कंडीशन भी देखी जाएगी क्या वो बराबरी के हकदार हैं। यहीं से वो reservation का कंसेप्ट शुरू होता है कि इक्वालिटी बिफोर लॉ तो है कि भाई सबको एक एग्ज़ाम देना है, लेकिन अगर एक व्यक्ति एग्ज़ाम देने के काबिल ही नहीं है तो उसको एग्ज़ाम देने के लिए कुछ सहूलतें देनी पड़ेंगी। वहाँ से शुरू होता है reservation का काम। तो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ तो ये आता है एक। उसके बाद आता है उसमें आर्टिकल पंद्रह, जहाँ पर है कि जो स्टेट है यानी कि जो राज्य है, देश है, वो इन चीज़ों के आधार पर ही केवल केवल इन चीज़ों के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकता। पूरा डिटेल में हम एक एक लाइन को नहीं पढ़ेंगे। Discrimination on ground of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, इन चीज़ों के आधार पर स्टेट डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता। हाँ, किन्हीं और कारणों से कर सकता है। तो उसके ऊपर ये पहले तीन आर्टिकल थे जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में थे, जहाँ पर किसी को रोका ना जाए किसी सिनेमा में जाने में, खाना खाने में, शॉप पे जाने में, कुएं में पानी यूज़ करने के, क्योंकि हमारे देश का जो सिस्टम था वो इस प्रकार का था कि ऐसी चीज़ों को भी लिखना पड़ा कि उन कुओं में, टैंक में नहाने के, और ऐसा नहीं है ये अभी आज ख़त्म हो गए हो पूरी तरीके से। दूर दराज के जो ग्रामीण इलाके वहाँ पर ये अच्छे से अभी भी इनडायरेक्टली अप्लाई कहीं ना कहीं हो जाता है। वो जो ग्रामीण इलाके के वो समझ रहे हैं ये सारी बातों को दोनों तरफ से। तो तीसरा था कि सरकार चाहे तो औरतों और बच्चों के लिए स्पेशल प्रोविज़न बना सकती है। तो अगर बना सकती है तो ये कहाँ से आया? ये इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ से आया कि वो कमज़ोर तबका है, उसके लिए कुछ किया जा सकता है। तो ओरिजिनल पंद्रह में तो यही तीन चीज़ें थी। उसके बाद ओरिजिनल सोलह देख लेते हैं, जिसमें जो एम्प्लॉयमेंट था उसके बारे में बात की गई थी, equality of opportunity in matter of public employment. जो सरकारी नौकरियां रहेंगी, जो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट रहेगी, उसमें किस तरीके से हो। उसमें भी तीन चार क्लॉज थे, उसमें भी यही था कि सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। स्टेट जो है religion, race, caste, sex, descent, place of birth, residence, इनके आधार पर ये नहीं मानेगा कि ये एलिजिबल नहीं है। लेकिन अब ऐसा हो गया क्योंकि वो बाद में अमेंडमेंट हुई है। किसी व्यक्ति को रेजिडेंस नहीं है, डोमिसाइल नहीं है, तो उसको उस जगह पर नौकरी नहीं मिल सकती। अब तो हर जगह पर इस तरीके के कानून आते हैं। कर्नाटका ने भी पास किया है, पता नहीं सत्तर पचहत्तर परसेंट केवल जो लोकल लोग होंगे उनको मिलेगा। पीछे हरियाणा ने किया था पचहत्तर परसेंट का, वो हाई कोर्ट हाई कोर्ट ने उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह दिया। तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी कभी कभी कहा जाता है, कभी कभी चल भी जाता है काम। तो इस तरीके के खेल ये चलते रहते हैं। उसी तरीके से जो सोलह चार है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें उन्होंने कहा कि जो स्टेट है वो ऐसे कानून बना सकता है जहाँ पर कोई बैकवर्ड क्लास है, बैकवर्ड क्लास सिर्फ यहाँ पर Schedule caste, schedule tribe, OBC इस तरह की बात नहीं है, केवल बैकवर्ड क्लास है उसको फ़ायदा पहुँचाने के लिए, सर्विस में पहुँचाने के लिए सरकार कदम उठा सकती है। तो ये तीन जो आर्टिकल थे ये बेसिक आर्टिकल थे, इनके आधार पर ही बाद में ये सारा जो केस डेवलप होता है। तो उन्नीस सौ इक्यावन से ही ये सारा खेल शुरू हो जाता है। ये जो लिस्ट ली गई है ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से ही ली है। उन्होंने सारी चीज़ों को कोट किया, अपने ही फैसलों को कोट किया है, कैसे कैसे वो आगे बढ़ते गए हैं। तो जो पहला ही कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था उन्नीस सौ इक्यावन का, उसके अंदर पहली बार आर्टिकल पंद्रह चार को डाला जाता है। पंद्रह चार को डालकर वहाँ पे पहली बार लिखा जाता है कि सोशली जो बैकवर्ड है उनके लिए सरकार कुछ ना कुछ कर सकती है। तो पंद्रह चार सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए वहाँ पर काम किया जा सकता है। यही पंद्रह आर्टिकल है जिसके अंदर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में धीरे धीरे जो reservation है उसको लागू किया गया, क्योंकि ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में केवल पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की बात थी, ना कि एजुकेशन की। तो पंद्रह चार में ये शुरुआत होता है। उसके बाद सेवेंटी सेवन्थ अमेंडमेंट एक्ट है उन्नीस सौ पंचानवे का, ये भी एक इंपॉर्टेंट है। इसमें पहली बार सोलह चार के अंदर एक एक क्लॉज डाला जाता है। उसमें कहा जाता है कि जो जिनको reservation दी जा रही है Schedule caste और शेड्यूल ट्राइब में, उनको प्रमोशन भी दी जाए reservation में। तो ये उन्नीस सौ पंचानवे में होता है। फिर उसके बाद आता है एटी फर्स्ट अमेंडमेंट दो हज़ार। दो हज़ार वाले में आर्टिकल चार बी भी ऐड कर दिया जाता है, चार के अंदर सोलह चार में। उसमें कहा जाता है कि अगर जो भर्तियां हैं वो खाली रह जाएंगी तो उनको कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाए अगली बार, चाहे ही अगली बार जब वो भर्तियां निकले तो पचास परसेंट जो कैप है, जो देखेंगे इंदिरा साहनी केस में आया था उन्नीस सौ तिरानवे में, उसको भी अगर पार करता है तो कोई बात नहीं, ये उस लिए डाला गया। कहने का भाव कि अगर सौ भर्ती निकाली गई थी, पचास अगर रिजर्व थी, उसमें से केवल बीस भर्ती हो तो तीस वो किसी और क्लास में नहीं जाएगी, जनरल के लिए ओपन नहीं की जाएगी, वो तीस कैरी होती रहेगी। भले ही उसका लैग जो बढ़ते बढ़ते आने वाले सालों में पाँच सौ सीट पहुंच जाए, काम ठप हो जाए, काम करने के लिए लोग ना मिले, लेकिन उसको किसी और के लिए ओपन नहीं किया जाएगा, भर्ती उनके लिए ही सुरक्षित रहेगी, भले ही उतने एलिजिबल कैंडिडेट ना मिले, वो कैरी होता रहेगा। तो इसका ये मतलब था जो एटी फर्स्ट अमेंडमेंट है, यानी कि एटी इक्यासीवीं जो अमेंडमेंट है सन दो हज़ार की, सोलह बी, तो सोलह चार ए, सोलह चार बी, इनसे इन चीज़ों को बढ़ावा मिलता गया, बढ़ाते गए। उसके बाद आता है एटी सेकेंड अमेंडमेंट दो हज़ार का।
इसमें जो आर्टिकल 335 है, जो आर्टिकल 335 है वो बताता है कि जो सर्विस है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की, उसमें जो एलिजिबिलिटी है, जो एफिशिएंसी है एडमिनिस्ट्रेशन की, वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम सिलेक्ट कर लें ऐसे व्यक्ति को और वहाँ पर बैठा दें और एफिशिएंसी ही ख़राब हो जाए। लेकिन इस अमेंडमेंट के द्वारा आर्टिकल 335 में भी ये प्रोविज़न डाल दिया गया कि जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उसको मिनिमम से मिनिमम करके भर्ती की जा सकती है, एफिशिएंसी की कोई बात नहीं है, उस चीज़ को छोड़ा जा सकता है। तो ये सारी सुप्रीम कोर्ट नहीं कर रही है, गवर्नमेंट कर रही है। किस लिए कर रही है, कैसे कर रही है, सब जानते हैं आप कि इन चीज़ों को, एफिशिएंसी को ख़त्म करना, तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। उसके बाद आता है एटी फिफ्थ जो अमेंडमेंट एक्ट है 2002 का, वो क्या करता है, सोलह चार ए में ही सीनियरिटी वाले एक मामले को ले आता है कि सीनियरिटी कैसे मानी जाएगी। तो इस तरीके की चीज़ें चल रही हैं। फिर उसके बाद जो इम्पोर्टेंट आता है, जिस पर बहुत हंगामा होता है 2006 में, जब हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में ओबीसी के लिए reservation को खोल दिया जाता है, तो यहाँ पर 2006 में नाइन्टी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के साथ पंद्रह पाँच को ऐड किया जाता है, नए सब आर्टिकल बनाया जाता है, जिसके तहत एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खास करके हायर में बैकवर्ड क्लास के reservation को ओपन किया जाता है पंद्रह पाँच। कॉन्स्टिट्यूशन उसके बाद आता है वन हंड्रेड सेकेंड एक सौ दो अमेंडमेंट एक्ट 2018 में, और ये दो तीन आते हैं, ये थोड़े से सेंटर के नोटिफिकेशन वगैरह के लिए हैं। लेकिन उसके बाद जो एक और इम्पोर्टेंट आता है 103 अमेंडमेंट एक्ट 2019 में, जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए एक अमेंडमेंट आती है और उसके तहत 10% कोटा उसको दिया जाता है। तो अब बात आती है, ये हमने क्यों देखा? हमने ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन देखा, ओरिजिनल आर्टिकल देखे, और सबसे पहली बात जो यूनियन गवर्नमेंट ने कही कि ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है कि creamy layer S C S T में लेकर आई जाए, और ये सब जो किया गया ये कोई प्रोविज़न नहीं था। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए भी कोई प्रोविज़न नहीं था। इसको सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड किया कि ठीक है, तो गवर्नमेंट करना चाहे कुछ भी कर सकती है, ना करना चाहे तो कुछ ना भी करे, तो दोनों तरफ ओपन है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। और हम देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि अगर गवर्नमेंट ऐसी चीज़ को करती है तो वो क्या करेंगे, वो पहले से ही बता रहे हैं। तो चलिए फिर से देख लेते हैं एक बार, ये जो पंद्रह चार था इसमें ओरिजिनल था कॉन्स्टिट्यूशन का कि यहाँ पर बैकवर्ड क्लास सिटीजन के लिए वो कर सकते हैं। फिर जो पंद्रह पाँच डाला गया वहाँ पर जो एजुकेशन के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इंक्लूडिंग प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सबको खोल दिया गया, खाली छोड़ के किसको, माइनॉरिटी को छोड़कर, यानी कि कोई माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उसको छोड़कर बाकी सारी जगह पर उसको ओपन किया जा सकता है। उसके बाद जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का आता है पंद्रह पॉइंट छः, उसके अंदर स्पेशल प्रोविजन कर दिया गया कि advancement of any economically weaker section of citizen other than the classes mentioned in clause चार एंड पाँच। तो चार और पाँच में जो socially educational backward class, schedule caste, schedule tribe की बात है, उनको छोड़कर जो भी आता है उसको यहाँ पर इकोनॉमिकली वीकर होने के कारण दिया जा सकता है। तो हमारे संविधान में इकोनॉमिक क्राइटेरिया पे कहीं भी संविधान में reservation नहीं लिखी हुई, लेकिन ये किया गया तो संविधान में जो नहीं लिखा हुआ उसको भी किया जा सकता है, ये इस बात को बताता है। और उसके बाद यहाँ पर वही सारी बातें हैं, किसको किसको दी जाएगी एडमिशन, प्राइवेट में दी जाएगी, माइनॉरिटी को छोड़ के, तो सेम चीज़ें बैकवर्ड क्लास Schedule caste के लिए है, वही सारी जनरल कास्ट के लिए भी अप्लाई कर दी गई 15.5 और 15.6 से। उसके बाद 16.6 में भी यही कहा गया, ये एजुकेशन के लिए और ये जो ई डब्ल्यू एस सेक्शन है उसके लिए पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में भी उस चीज़ का प्रावधान कर दिया गया। इसको भी सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड किया कि ये ठीक है। तो ये 335 आर्टिकल था जिसको हमने पहले ही देख लिया, और एफिशिएंसी ख़त्म करने के लिए नीचे वाला प्रोविजन को ऐड कर दिया गया कि क्वालिफाइंग मार्क रिलैक्सेशन किया जा सकता है, क्वालिफाइंग मार्क्स में एग्जामिनेशन में lowering the standard of evaluation किया जा सकता है, कुछ भी किया जा सकता है। तो 335 में ये प्रावधान कर दिया गया। अब इन सारी चीज़ों के बाद सुप्रीम कोर्ट आती है, ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के ही पेज हैं, वहीं से लिया गया है ये। अब फिर सुप्रीम कोर्ट शुरू करती है कि हम reservation कर क्यों रहे हैं, वो क्यों reservation में कुछ बदलाव चाह रहा है। वो सुप्रीम कोर्ट कहना चाह रहा है, कह रहा है कि आज़ादी के 10 साल के बाद हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल में था कि कंपलसरी एजुकेशन दी जाए, लेकिन हम उसको नहीं दे पाए। हम 2009 में राइट टू एजुकेशन एक्ट आता है, लेकिन वो धरातल पर बिल्कुल भी ढंग से नहीं उतर पाया, उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। और 77 साल के बाद भी हम वहीं के वहीं खड़े हैं। हमारी बहुत सारी ऐसी पॉपुलेशन है जो कि अभी भी बिल्कुल पिछड़ी हुई है, जिसकी कोई एजुकेशनल तरक्की नहीं हुई, उनको कोई फ़ायदा ही नहीं मिल रहा है। reservation में फ़ायदा तो तब मिलेगा एम्प्लॉयमेंट में जब वो कुछ पढ़ेगा लिखेगा, पढ़ने लिखने की भी उसकी हैसियत नहीं है। उस चीज़ को उन्होंने पूरा डाटा के साथ कहा है कि 50% जो कोटा है ओवरऑल, वहाँ तक पहुँचने के लिए आदमी का है। वो कह रहे हैं जो बैकवर्ड क्लास है वो तो ड्रॉप आउट कर जाते हैं क्लास पाँचवीं तक, कह रहे हैं 50% के आसपास लोग ड्रॉप कर जाते हैं, 75% जो है वो आठवीं से पहले ड्रॉप कर जाते हैं, और हायर एजुकेशन तक पहुँचते पहुँचते पंचानवे परसेंट लोग तो विड्रॉ कर जा रहे हैं, ड्रॉप आउट कर जा रहे हैं। इसका मतलब कि केवल जो reservation मिल रही है वो तो किसी 5% लोगों को मिल रही है, बाकी लोगों को मिल ही नहीं रही। उन चीज़ों को उन्होंने बड़े अच्छे से समझाया। उसके बाद उन्होंने कहा कि हमने जो इंदिरा साहनी केस में कहा था कि creamy layer का प्रोविज़न, सब क्लासिफिकेशन का प्रोविज़न, वो केवल देखिए never intended to limit the application of sub classification to other backward classes only.
केवल बैकवर्ड क्लास के लिए नहीं था हमारा ये सब क्लासिफिकेशन का फैसला। तो अगर कोई सुप्रीम कोर्ट में जाएगा रिव्यू लेके तो सुप्रीम कोर्ट पहले ही कह रहा है कि हम तो मान चुके हैं कि ये सब में जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने तो अपनी सारी बात कह दी है, देखेंगे और भी बहुत सारी उन्होंने बातें कही हैं। उसके बाद वो सारी बात कह रहे हैं कि अगर कोई भी ऐसी क्लासिफिकेशन की जाती है, फिर से सब क्लासिफिकेशन बनाई जाती है, तो आर्टिकल 14 की आर्टिकल 341(2 जिसमें पार्लियामेंट के पास अधिकार है इंक्लूड और एक्सक्लूड करने का, उसका कोई भी वॉयलेशन नहीं हो रहा है। वो पहले ही अपनी सारी टिप्पणी में कहते जा रहे हैं ताकि कोई रिव्यू के लिए पहुंचे ही ना। तो आर्टिकल 14 का कोई वॉयलेशन नहीं हो रहा, 341(2 का कोई वॉयलेशन नहीं हो रहा, ना ही कोई लिस्ट को एक्सक्लूड करना है, ना ही कोई चीज़ को इंक्लूड करना है। कैसे, उसको एक एग्जांपल से हम समझ लेते हैं कि एक ही कोई कास्ट है, किसी की भी हो सकती है, कोई एससी की भी हो सकती है, बीसी की भी हो सकती है, एसटी की भी हो सकती है, कोई भी हो सकती है, ईडब्ल्यूएस की तो चलो खैर इसमें नहीं आएगी। तो तीनों में से किसी की भी कोई कास्ट हो सकती है। उनके पास चार कास्ट हैं, ए बी सी डी। कोई Schedule caste की एक कास्ट है, उसके अंदर चार ये ग्रुप हैं। अब बाय डिफ़ॉल्ट हिस्टोरिकल तौर पर क्या हुआ कि सबको इंक्लूड कर लिया गया Schedule caste में, जो कि 341 के हिसाब से ऐसा हो सकता था कोई एक डेवलप है तो उसको छोड़ दिया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, उन सबको ले लिया गया। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट जो डेवलप था पहले ही आगे था हिस्टोरिकल कारणों से, समझ लेते हैं कि ए बहुत आगे था, बी उससे थोड़ा सा पीछे था। तो 77 साल की reservation में हुआ क्या, जो सुप्रीम कोर्ट का कहना है, खुद उनके एग्जाम्पल है कि जो ए है इसकी तो अब तीसरी जनरेशन के आसपास चल रही है, ये बहुत आगे तरक्की कर गए। बी वाले भी कोई बहुत आगे तो नहीं गए, लेकिन इनसे बहुत पीछे भी नहीं है, ये भी इनकी दूसरी जनरेशन अब लगभग जो सेकंड जनरेशन है वो लगभग बराबर पहुंच रही है। तो थर्ड उनकी बहुत आगे हो गई है, यानी कि वो तीसरी पीढ़ी में सब ऊपर के लेवल पर है, नेता बन चुके हैं, कोई कलेक्टर बन चुका है, कोई रिटायर्ड सेक्रेटरी है, कुछ है। इस तरीके से ये भी पीछे पीछे लगे हुए हैं। लेकिन जो सी और डी है, सेम कास्ट के अंदर जो सब ग्रुप है वो अभी पीछे हैं। तो उनका कहना है कि इनको तब तक मौका नहीं मिलेगा जब तक कि इनके मौके को रोका ना जाए। ये तो एक ही कास्ट के चार ग्रुप के अंदर की बात हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर इसी ए क्लास के अंदर ही, इसी सब ग्रुप के अंदर ही आगे एक बहुत बड़ा परिवार है और केवल एक ही परिवार है जो बार-बार आगे जा रहा है, इसी कास्ट के इसी सब ग्रुप के ये तीन जो हैं अलग, ये बहुत पीछे हैं, इनको मौका नहीं मिल रहा। तो सुप्रीम कोर्ट कैसे भी करो इनको निकालो या इनको निकालो, कैसे भी करके जो पीछे रह गए हैं उनको मौका दिया जाए। ओवरऑल किसी भी कास्ट को एक्सक्लूड और इंक्लूड करने की वो बात नहीं कह रहे। वो कह रहे हैं कि रहेंगे ये सारे ही, ये सारे ही Schedule caste में रहेंगे, सारे ही शेड्यूल ट्राइब में रहेंगे, लेकिन जो इनमें से आगे निकल गया है एक पर्टिकुलर ग्रुप या उस ग्रुप के अंदर का भी एक पार्ट, उसको एक्सक्लूड किया जाए। उस चीज़ को वो सब क्लासिफिकेशन कह रहे हैं। क्लियरली लिखा है, जस्टिस गवाई ने कहा कि अगर कोई बैकवर्ड क्लास का व्यक्ति आईएएस आईपीएस बन जाता है, उसके बाद वो कैसे इस बात को कह रहा है कि हमारे बच्चों के साथ अभी भी छुआछूत और उनका बॉयकॉट और उनका जो सोशल लेवल है वो गिरा हुआ है, डिक्लाइंड है, एक डिप्रेस्ड क्लास में आते हैं, वो कैसे कह पा रहा है, उनकी समझ में नहीं आ रहा। कोई his children would be treated as depressed, downtrodden और backward in any manner, be it socially, economically और एजुकेशनली। वो कह रहे हैं मुझे नहीं समझ में आ रहा कि ये कैसे हो सकता है। तो बहुत तल्ख टिप्पणियाँ भी की हैं सुप्रीम कोर्ट ने। और इन सारी बातों के बाद जो केस की सुनवाई कर रहे थे उस पर जो उन्होंने फैसला दिया, उन्होंने कहा कि स्टेट गवर्नमेंट इज़ जो कन्फर्ड, उनको पावर है कि जो reservation के अंदर जो बेनिफिट है उसको देने के लिए वो अपने हिसाब से कैटेगरी बना सकते हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट, अब यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट का मतलब राज्य सरकारें हैं, ना कि भारत सरकार। कि reservation में इक्वालिटी प्रोवाइड करने के लिए पास उनके पास अधिकार है कि वो सब क्लासिफिकेशन कर सकें, क्योंकि उनको ज़्यादा पता है कि कौन सी जो Schedule caste है, कौन सा उसका एक ग्रुप है, कौन सा एक पार्ट है जो आगे निकल गया और जिनको पीछे रह गए उनको आगे लाना है। तो उसके लिए कोई भी मेथडोलॉजी वो बना सकते हैं पर्टिकुलर कास्ट को Schedule caste के अंदर बेनिफिट देने के लिए। तो ये मोटा मोटा जो उनका जजमेंट आया था, इसी के बाद वो शुरू होते हैं अपने उस मुद्दे की तरफ जहाँ से creamy layer की ओर बढ़ते हैं। इनका कहना है कि देखिए जो होल ऑब्जेक्ट जो था reservation का वो क्या था कि सारी सोसाइटी जो है, ये आर्टिकल 26 नहीं है, उनके 26 का पॉइंट है, कहीं आप सोचें कि आर्टिकल 26 है, तो उनका जो कहना है कि सब लोग बढ़ें, एक दूसरे के साथ हाथ मिलाकर आगे बढ़ें, लेकिन अगर किसी एक पर्टिकुलर वर्ग को 77 साल के बाद भी कोई बेनिफिट ही नहीं हो रहा तो वो आगे कैसे बढ़ेगा, उसको जॉब तक, स्कूल तक, एजुकेशन तक पहुंचने का मौका ही नहीं मिल रहा, वो कैसे पहुंचेगा। तो इसलिए उनका कहना है कि ये सबको अब बंद करना पड़ेगा। इसीलिए जो कोर्ट अप्लाई कर रही है creamy layer का प्रिंसिपल Schedule caste और शेड्यूल ट्राइब पर, ये किसी भी तरीके से वॉयलेशन नहीं है आर्टिकल 341 और 342 की। बार बार वो ये बात को पहले ही कह रहे हैं कि आप कुछ भी कह लो, हम अभी कह रहे हैं कि 341 का 342 का कोई भी वॉयलेशन नहीं हो रहा है, क्योंकि 341 में प्रेसिडेंट के पास जो लिस्ट देने की पावर है, हम उस लिस्ट को छेड़ने के लिए कह ही नहीं रहे। हम कह ही नहीं रहे किसी को निकालो, किसी को एक्सक्लूड करो, किसी को इंक्लूड करो। हम सिर्फ ये कह रहे हैं उसके अंदर जिसको फ़ायदा मिल गया है उसको निकाला जाए।
ये भी जजमेंट का ही उनका पार्ट है। तो उन्होंने कहा कि अब ज़रूरत समय आ गया है कि फ्रेश रीलुक करने की, दोबारा से reservation के ऊपर रीलुक करने का समय आ गया है। reservation के ऊपर का मतलब उसके अंदर reservation ख़त्म करने की बात नहीं की है सुप्रीम कोर्ट ने। कहीं जिस तरीके से नेता लोग बता रहे हैं कि पता नहीं क्या हो गया है, कुछ भी नहीं हुआ है उस तरीके का। तो रीलुक करने की ज़रूरत है, इवॉल्वमेंट करने की ज़रूरत है, एक मेथडोलॉजी बनाने की ज़रूरत है और एक क्वांटिफाइबल डाटा चाहिए। देखिए डाटा की बात सुप्रीम कोर्ट ने बार बार कही है और ये लगता है कि डाटा ये उस जो जनगणना की तरफ, जाति जनगणना की तरफ लेकर जाएगा। इस बार के सेंसेक्स में काफ़ी पॉसिबिलिटी अब बढ़ रही है क्योंकि जैसे ये जजमेंट आया इसमें डाटा चाहिए। और यहीं से वो सारी बात करते हैं। उसके बाद ये अपनी आखिरी जो उनका पेज में ये टिप्पणी है वो है कि रेफरेंस is accordingly answered, जो उनके पास रेफरेंस आया था उसका उन्होंने जवाब दे दिया है। और ये हेल्ड किया जाता है कि sub classification of schedule caste is permissible in law for the purpose of reservation. ये उनकी आखिरी टिप्पणी है। क्लियरली उन्होंने कह दिया कि आप हेल्ड, अब इसको कौन चैलेंज करेगा जाके। यहाँ पर वो पूरी तरीके से मान चुके हैं कि ये सब उनकी तरफ से सही है। उसके बाद फिर से वो उन्हीं चीज़ों में जाते हैं जो पीछे उनकी बातें थी कि ये जो है सेकंड जनरेशन तक नहीं मिलना चाहिए। देखिए ये बातें would not be logically available to the second generation, पहली जनरेशन को मिले। एक बार कोई आदमी एक बार आईएएस ऑफिसर बन गया, अब कोई कहेगा कि भाई एक बार बनने पे नहीं बन पा रहा, तो भाई एक बार बना तो सही एक व्यक्ति, किसी में तो अभी पीढ़ियों से कोई स्कूल ही नहीं गया है, एटलीस्ट उसको दसवीं पास होने का ही मौका मिले, उसको कोई वैसे ही वो कोई प्रोफेशनल कोर्स तक तो पहुँचे। एक व्यक्ति का कहना कि ये बात मान सकते हैं कि एक बार आईएएस बनने से जो पूरी सोसाइटी है, जो उसकी और रिश्तेदार हैं, वहाँ उनकी डेवलपमेंट नहीं हो गई, लगभग वो उसी सोशली कल्चरली पका पार्ट रहेगा। लेकिन एक व्यक्ति उसी कास्ट का, तो उसको तो कुछ मिला ही नहीं अभी, वो बहुत पीछे है। तो सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा जो ट्रिकल डाउन थ्योरी थी कि एक को ऊपर दे देंगे फिर धीरे धीरे वो नीचे पहुंचेगी, वो नहीं हुआ है, वो फेल हो गई है, ट्रिकल डाउन नहीं हो रहा है। ट्रिकल डाउन जो थ्योरी है उससे आगे निकलो और नीचे वाले को डायरेक्ट बेनिफिट देने की तरफ कदम बढ़ाया जाए। तो यहाँ से ही वो सारी बातें कर रहे हैं। उसके बाद फिर से वही बात, उनको डाटा वगैरह चाहिए। तो इस तरीके से हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कह दिया है कि सब क्लासिफिकेशन हो सकती है और सब क्लासिफिकेशन करने का मतलब ये नहीं है कि reservation से छेड़छाड़ की जाए। सब क्लासिफिकेशन creamy layer करने का ये मतलब नहीं है कि 341 में छेड़छाड़ की जा रही है। उसका ये भी मतलब नहीं है कि आर्टिकल 14, 15, 16 में छेड़छाड़ की जा रही है। और जिस प्रकार से ई डब्ल्यू एस को लाया जा सकता है उसी तरीके से इसको भी लाया जा सकता है। लेकिन अब UNIONCABINET ने कह दिया है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात मानेंगे, उसमें कहीं प्रावधान नहीं है तो नहीं करेंगे। जो विरोधी दल है, जो, जो इन जातिगत जो पॉलिटिक्स है उसको करते हैं, उनको कहना है कि ये एक होमोजेनस सोसाइटी है, जो एक Schedule caste है, शेड्यूल ट्राइब है, एक होमोजेनस चीज़ है, यानी कि एक सामांगी टाइप की चीज़ है कि यहाँ पर कोई भेदभाव नहीं है अंदर। लेकिन अगर बारीक लेवल से आप सभी जानते हैं कि हर एक जाति के अंदर भी भेदभाव है। उत्तर के जो ब्राह्मण हैं वो दक्षिण वाले ब्राह्मण को अच्छा नहीं मानते, दक्षिण वाले ब्राह्मण जो है उत्तर वाले को अच्छा नहीं मानते, कोई राजस्थान का ब्राह्मण होगा तो बिहार वाले ब्राह्मण को अच्छा नहीं मानेगा। तो उसी तरीके से Schedule caste में भी है, हर एक जाति में क्षेत्रीयता के साथ साथ बहुत सारी भिन्नताएं हैं और बहुत सारे वहाँ पर भेदभाव। तो एक होमोजेनस क्लास नहीं है जैसा कि पॉलिटिकल लीडर कह रहे हैं। वो सिर्फ इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि वहाँ पर अब नए नेता, नए गुट उभरने के लिए एक मौका मिल गया है। जो Schedule caste ज़्यादा पीछे है, जिसका रिप्रेजेंटेशन नहीं है, अब उनमें से नेता उठ सकता है और अगर उसकी पॉपुलेशन अधिक है तो वो सत्ता में भी आ सकता है, वो सीटें भी जीत सकता है। तो जो बड़ा खेल है वो लोगों का भला करके ना, भला इस चीज़ में है कि जो सत्ता है वो ना चली जाए। इसीलिए इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि होमोजेनस है, यहाँ पर नहीं किया जाना चाहिए। इसीलिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो भी ये सोच रही है। ऑपोजिशन में भी सब लोग चुपचाप हैं, अपने तरीके से काम करना चाह रहे हैं, कोई किसी को नाराज़ नहीं करना चाह रहा। और इसीलिए 21 अगस्त को एक बहुत बड़े बंद का ऐलान किया गया है। देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीज़न है वो बाइंडिंग नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहीं भी नहीं कहा कि वो बाइंडिंग है और इसके ऊपर एक लॉ बनना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने केवल सलाह दी है। सेंट्रल गवर्नमेंट की मर्जी है, पार्लियामेंट में लाएँ तो ले आए, ना लेके आए तो ना लेके आए। लेकिन अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट करना चाहती है तो वो करने के लिए उसको छूट मिल गई है। अगर यूपी की गवर्नमेंट चाहे कि हमें इस पॉलिसी पर आगे बढ़ना है किसी डाटा को लेकर, तो उसको चैलेंज करने के लिए अब सुप्रीम कोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना काम कर सकते हैं। लेकिन पार्लियामेंट में एक्ट आएगा नहीं आएगा ये अभी मुश्किल है। और क्या इसके लिए पलटने के लिए भी एक्ट आएगा वो भी मुश्किल है, क्योंकि ऐसा इसमें आदेश नहीं है जैसा कि शाह बानो वाले केस में था, जहाँ पर बाद में एक्ट ला के वो ट्रिपल तलाक वाले को पलटा गया था। तो ये था हमारा एक पूरा एक ओवरऑल डिस्कशन, जिस तरीके से reservation शुरू होती है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए और किस स्टेज तक आज ये बात पहुंची है। और सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही खुले मन से बहुत ही डिटेल्ड अपना जजमेंट लिखा है। किसी बात को उन्होंने छोड़ा नहीं है कि बाद में दोबारा कोई रिव्यू के लिए ना आ जाए। उन्होंने बार बार लिख दिया है कि जो मेन कॉन्स्टिट्यूशनल जो एक्ट है, जो जो आर्टिकल है, उनके साथ वो छेड़छाड़ नहीं कर रहे और ना ही बेसिक स्ट्रक्चर के साथ एक तरीके से कोई छेड़छाड़ की जा रही है। तो आज के वीडियो में इतना ही। इस पर अपने कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि इससे जो एक व्यू पॉइंट है वो डेवलप होने में बहुत मदद मिलती है सबकी, हमारी भी और जो भी व्यूवर हैं उनकी भी। तो इसी के साथ धन्यवाद, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।